हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल समृद्धि टेक्निकल में आपका हृदय से स्वागत है। दोस्तों, आज हम ड्रिल से संबंधित चार बिंदु के ऊपर चर्चा करेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी ना कभी आपके मन में इससे संबंधित क्वेश्चन जरूर आए होंगे और एग्जाम में तो हमेशा आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलता है, इसीलिए हम इसके चार बिंदु के ऊपर चर्चा करेंगे। बिंदु क्या क्या है देखिए, इसका जो मेन पॉइंट है वो तो ये है, लास्ट वाला ड्रिल अपने साइज से बड़ा होल कब बनाता है। इसका मतलब ये है कि एक ड्रिल जो है वो 10 मिलीमीटर का है, लेकिन वो 12 मिलीमीटर का होल कैसे बनाता है, ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, ड्रिल धातु नहीं काटता है। आपने बाजार से एक नए ड्रिल लाया, पता चला वो उस नए ड्रिल से ही कटिंग नहीं हो पा रहा है, ऐसा हो सकता है। या आपने ग्राइंडिंग किया, लगातार ग्राइंडिंग करते जा रहे हैं, ग्राइंडिंग करते करते छोटा हो गया लेकिन कटिंग ही नहीं किया, ऐसा क्यों? अगला क्वेश्चन ये रहेगा, ड्रिल में से असमान चिप कब निकलता है? आपने देखे होंगे एक में से निकलते हैं, दूसरे में से नहीं निकलते हैं, ऐसा क्यों? और एक क्वेश्चन होगा, ड्रिल होल तो बनाती है लेकिन वो रब क्यों बनाता है? ये चार क्वेश्चन है। चलिए शुरू करते हैं। एक नंबर देखिए, ड्रिल धातु नहीं काटता है। जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों कि ड्रिल जो है उसके दो कटिंग लिप के साथ कटिंग करता है। कटिंग तब करेगी जब उसके लिप के पीछे हम रिलिप एंगल देंगे या लिप क्लियरेंस एंगल देंगे। आमतौर पर ये जो है ये 8 से लेकर 15 डिग्री तक रखा जाता है। हार्ड मेटल के लिए लिप क्लियरेंस एंगल जो है वो 8 से 10 डिग्री रखते हैं। सॉफ्ट मेटल के लिए 12 से 15 के बीच रखा जाता है। एल्यूमिनियम के लिए 15, माइल्ड स्टील के लिए 12, इस प्रकार से रखा जाता है। आप समझ गए ना कि नए ड्रिल भी कटिंग नहीं करेगी यदि आप ग्राइंडिंग करते समय लिप क्लियरेंस एंगल या रिलिप एंगल नहीं बनाएंगे, पीछे टेपर नहीं करेंगे तो कभी भी कटिंग नहीं करेगी वो, ठीक है। अब हम बात करेंगे असमान चिप्स बाहर निकलता है। तो दोस्तों जब दोनों लिप्स को बराबर नहीं करते हैं तो एक समस्या ये आती है कि उसमें से जो चिप्स आते हैं, एक पता चला 4 एम एम का आया और दूसरा 6 एम एम का आया। कैसे? मान लीजिए आपने एक ड्रिल को ग्राइंडिंग किया और उसमें आपने सेंटर एक्सिस लाइन नहीं बना पाया, इस साइड को 4 इधर 6 बना दिया, टोटल डाया था 10, लेकिन आपने एक साइड को 4 बना दिया, सेंटर तो वही है, तो जो 4 है वो कटिंग करेगी तो उसमें से पतले चिप्स निकलेंगे 4 एम एम के, और जो ज़्यादा बड़े लिप्स हैं वो 6 मिलीमीटर के चिप्स निकालेंगे। तो इस प्रकार से असमान चिप्स निकल सकता है इससे, ठीक है। अगला देखिए, एक ड्रिल रफ होल कब बनाता है? रफ होल मतलब आप सुराख बनाते हैं तो उसमें से जो चिप्स निकलता है वो भी रफ निकलता है, और फाइनल जब होल होता है तब आप उसे यदि हाथ लगाएंगे तो देखेंगे उसके अंदर रफ बहुत है, सरफेस रफ है, ठीक है।
ये ऐसा तब होता है जब उसमें आप कूलेंट नहीं डालते हैं या ड्रिल को ज़्यादा फीट पे चलाते हैं, बहुत ज़्यादा फीट देंगे आप तो ये समस्या आपके सामने आएगी। फिट के कारण जल्दी से काटेगी और अच्छा नहीं काटेगी। इसीलिए जब फिनिशिंग करनी होती है तो कम फीट में चलाया जाता है, ठीक है। अंतिम देखिए लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट वाला जो है वो हम अब चर्चा करेंगे, ड्रिल अपने से बड़ा होल कब बनाता है। तो देखिए आपने ड्रिल गेज देखे होंगे, ड्रिल गेज कुछ इस प्रकार से होता है और उसमें दो स्केल लगे होते हैं। ये जो स्केल है इसमें रीडिंग लिखा रहता है एक एम एम, दो एम एम, तीन एम एम, चार, पाँच, इस प्रकार से लिखा रहता है। तो जब आप ड्रिल को इसके रेफरेंस में पकड़ते हैं तो आप इसके साइड से इसको हटा देते हैं ड्रिल को इस प्रकार से, और ये जो लिप है ये आपने मान लीजिए एक साइड का नापा, तो दोस्तों ये यदि आपने पाँच एम एम नापा, ठीक है ना, तो जब इसको आप फिर से घुमा देते हैं, क्योंकि आपको एक साइड का लिप इस प्रकार से नापना होता है ड्रिल एंगल गेज में, तो जब इसको घुमा देते हैं तो उस साइड वाला भी पाँच एम एम ही होना चाहिए। इसको बोलते हैं लिप की दोनों की लंबाई जो है वो बराबर होना चाहिए, इसीलिए इसमें स्केल बना होता है। अब मान लीजिए आपने ड्रिल को ग्राइंड किया और ग्राइंड करते समय आपने इतना अच्छे से ग्राइंड किया कि दोनों के बीच पाँच पाँच मिलीमीटर का ही लिप बना, ये लिप भी पाँच, ये भी पाँच, तो दोस्तों ये दस मिलीमीटर का होल ही बनाएगा, ये बारह का नहीं बनाएगा। लेकिन यदि आपके पास स्किल नहीं है, आपने जब ग्राइंडिंग किया गेज का यूज नहीं किया, हो सकता है कि आपने इसको चार कर दिया और इसको छः कर दिया, तो क्या होगा दोस्तों, जब इससे आप ग्राइंडिंग, जब इससे आप ड्रिलिंग करेंगे तो चार वाले लिप्स जो है ये भी कटिंग करेगी, छः वाले लिप ये भी कटिंग करेगी, सेंटर तो यही है, तो चार वाले जो है वो आठ मिलीमीटर का सुराख करेगी और जो छः मिलीमीटर का लिप है वो छः काटेगी कितने को, बारह मिलीमीटर को। तो देखिए दोस्तों ड्रिल कितने के हैं, दस मिलीमीटर के, काटा कितना, बारह मिलीमीटर के। तो दोस्तों यदि आप ड्रिल के लिप की लंबाई को बराबर नहीं करते हैं तो आपको ये समस्या देखने को मिल सकती है, अधिक डाया का होल बना सकता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये था ड्रिल के ऊपर एक ज़बरदस्त वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि आपको अच्छा लगा हो तो आपके दोस्तों के व्हाट्सएप नंबर पर फटाफट शेयर कर दीजिए, और यदि आपको बहुत अच्छा लगा हो तो एक लाइक और कमेंट्स करिए। फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल के साथ जुड़े हैं तो एक सब्सक्राइब के बटन को दबाकर और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए, ताकि मेरा सारे वीडियो आपको सबसे पहले मिले और इस तरह ढेरों वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहें। थैंक यू दोस्तों, आप हमारे से जुड़े रहे, देखते रहे समृद्धि टेक्निकल।